हेलो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं HIV और AIDS के बारे में, इनके Symptoms, ट्रांसमिशन यानी कि HIV का इन्फेक्शन कैसे फैलता है, इनकी प्रिवेंशन और HIV की पैथोजेनेसिस यानी कि HIV की लाइफ साइकिल। पहले समझते हैं HIV क्या है। HIV is human immunodeficiency virus. जैसा कि आप यहाँ नाम से ही समझ सकते हो, HIV एक वायरस है जो कि ह्यूमन यानी कि मनुष्य के इम्यून सिस्टम पर अटैक करती है और जैसे जैसे वायरस का इन्फेक्शन बढ़ता है मनुष्य की इम्यूनिटी कम होती जाती है, यानी कि मनुष्य की रोगों से लड़ने की क्षमता, रोग प्रतिरोधक क्षमता कम होती जाती है और मनुष्य आसानी से रोगों की चपेट में आने लगता है। Now very important, HIV के इन्फेक्शन से ही एड्स होता है। एड्स क्या है? AIDS is acquired immunodeficiency syndrome. AIDS कोई एक बीमारी का नाम नहीं है, एड्स एक सिंड्रोम है, यानी कि एड्स में मनुष्य बहुत सारी बीमारियों की चपेट में आ जाता है। एड्स में शरीर की इम्यूनिटी बहुत ही कम हो जाती है, रोगों से लड़ने की शक्ति जो है वो नष्ट हो जाती है और इसी वजह से मनुष्य को एक के बाद एक बीमारी घेर लेती है। Now W B Cs infections और बीमारियों से लड़ते हैं। HIV वायरस हमारे डब्ल्यू बी सीज पे अटैक करती है, खुद ये डब्ल्यू बी सी के अंदर मल्टीप्लाई होती है और डब्ल्यू बी सीज को मार देती है। Virus C D four positive white blood cells पर अटैक करती है, यानी कि वो ब्लड सेल्स, वो वाइट ब्लड सेल्स जिनकी सरफेस के ऊपर सी डी फोर प्रोटीन होता है। ये वाइट ब्लड सेल्स होते हैं helper T cell, dendritic cells, macrophages और मोनोसाइट्स। जैसे जैसे शरीर में वायरस मल्टीप्लाई करती है वैसे वैसे शरीर की इम्यूनिटी, रोगों से लड़ने की जो शक्ति है वो कम होती जाती है। H I V C D four white blood cells पर अटैक करती है तो धीरे धीरे C D four white blood cells की संख्या कम होने लगती है। हमारे शरीर का normal C D four cell count होता है 500 to 1500 cells per millimetre cube of blood. जब ये सी डी फोर काउंट 200 से भी नीचे चला जाता है तो उस वक्त हमारी इम्यूनिटी इतनी कम हो जाती है कि वो हमारी बॉडी को किसी भी तरह के इन्फेक्शंस और रोगों से नहीं बचा पाती और उस वक्त मनुष्य लाइफ थ्रेटनिंग यानी कि जानलेवा इन्फेक्शंस और कैंसर्स का शिकार होने लगता है। जैसे कि कॉमन कोल्ड होने पर वो निमोनिया में तब्दील हो सकता है, थोड़े से कफ से ट्यूबरकुलोसिस हो जाता है, एक माइनर पेट के इन्फेक्शन से सीवियर डायरिया हो सकता है। और अब इस इलनेस या फिर इस बीमारी को कहते हैं एड्स। तो एड्स एक ऐसी बीमारी है जो एचआईवी के इन्फेक्शन से धीरे धीरे इम्यूनिटी के कम होने से होती है। एड्स में इम्यूनिटी इतनी कम हो जाती है कि मनुष्य को जानलेवा बीमारियां होने लगती हैं। So AIDS is a chronic potentially life threatening condition caused by human immunodeficiency virus. तो अब समझते हैं HIV और एड्स के साइंस और Symptoms. HIV इन्फेक्शन होने के दो से चार हफ्तों में फ्लू जैसे लक्षण दिखाई देते हैं, जिनमें हल्का बुखार होता है जो कभी चढ़ जाता है और कभी उतर जाता है। उसके अलावा सिर दर्द, सोर थ्रोट यानी कि गला खराब होता है, फटीग थकान हो सकती है, मायाल्जिया मसल पेन और अर्थाल्जिया जॉइंट पेन भी हो सकता है। धीरे धीरे सीडी का सी डी फोर काउंट कम होता जाता है। जब सी डी काउंट 500 के नीचे चला जाता है तो ये लक्षण दिखाई दे सकते हैं, जैसे कि परसिस्टेंट फीवर, बुखार बुखार लगातार बना रहता है, प्रोफ्यूज नाइट स्वेट्स, रात के समय काफ़ी पसीना आता है, लिम्फ एडेनोपैथी, इन्फेक्शन की वजह से लिम्फ नोड्स में सूजन आ जाती है। इसके अलावा नोजिया, जी मिचलाना, डायरिया, लॉस ऑफ एपेटाइट, भूख ना लगना और वजन भी धीरे धीरे कम होता जाता है। देन पेनफुल स्वॉलोइंग, गले की लिम्फ नोड्स में सूजन की वजह से खाना निगलते वक्त दर्द होता है, माउथ अल्सर्स, मुंह में छाले हो सकते हैं। इसके अलावा pneumonia, cough, shortness of breath, सांस लेने में तकलीफ होना, chest पे chest pain, chronic chronic HIV infection के लक्षण होते हैं। अब बहुत ज़रूरी याद रखने वाली बात है कि सीडी काउंट जब 200 से नीचे चला जाता है तो हमारा शरीर जानलेवा इन्फेक्शंस, रोगों और कैंसर की चपेट में आने लगता है, क्योंकि शरीर की जो इम्यूनिटी है वो बहुत ही कम हो जाती है और इस कंडीशन को कहते हैं एड्स। एड्स या फिर एड्स डिफाइनिंग कंडीशन के Symptoms समझते हैं कौन-कौन से होते हैं। Symptoms जैसे कि क्रॉनिक डायरिया जो कि महीनों तक रह सकता है, उसके अलावा बार बार निमोनिया होना, देन ट्यूबरकुलोसिस होना, उसके अलावा अपॉर्चुनिस्टिक यानी कि अवसरवादी इन्फेक्शंस बहुत आसानी से एड्स के मरीजों को चपेट में ले लेते हैं, जिसमें हो सकते हैं फंगल इन्फेक्शंस जैसे कि oral candidiasis, then vaginal yeast infections, उसके अलावा oral hairy leukoplakia, then exacerbations exacerbations of psoriasis, shingles, यानी कि इन बीमारियों की uh, जो सीवियरिटी है वो बढ़ जाती है। देन एड्स पेशेंट में माइकोबैक्टीरियम एवियम कॉम्प्लेक्स इन्फेक्शन भी बहुत कॉमन है। इसके अलावा लीवर फेलियर भी हो सकता है, किडनी फेलियर भी हो सकता है और ट्यूमर्स या फिर कैंसर जैसे कि कपोसी सार्कोमा ये बहुत कॉमन है एड्स पेशेंट में। तो ये जानलेवा बीमारियाँ, ये सभी जानलेवा बीमारियाँ एड्स पेशेंट की मृत्यु का कारण भी बन सकती हैं। तो ये है signs and symptoms of HIV and AIDS. अब पढ़ते हैं transmission of HIV। HIV या एड्स एक कम्युनिकेबल डिसीज़ है, ये एक संक्रामक रोग है, ये एक मनुष्य से दूसरे में फैलता है। ये बीमारी प्रमुखता तीन तरह से फैलती है, सेक्सुअल ट्रांसमिशन, पेरेंटल ट्रांसमिशन और वर्टिकल ट्रांसमिशन। सबसे ज़्यादा लगभग 75% केसेस में HIV या फिर एड्स अनप्रोटेक्टेड सेक्सुअल इंटरकोर्स से फैलता है। ये वायरस मेन के सेमिनल फ्लूइड और वुमेन के सर्विकल और वेजिनल फ्लूइड से फैलता है। ये बीमारी मेन से मेन, मेन से वुमेन और वुमेन से मेन में फैल सकती है। दूसरा है पेरेंटल ट्रांसमिशन। Now tattoos बनाने के दौरान, आ, उसके अलावा ड्रग अब्यूज़ यानी कि नशीली ड्रग्स के सेवन के दौरान अगर HIV infected needles share हो जाएं तो HIV बड़ी आसानी से फैल जाता है। इसके अलावा इन्फेक्टेड ब्लेड्स, रेजर्स, सिरिंजेस से भी ये फैलता है। ब्लड ट्रांसफ्यूजन के दौरान अगर किसी मरीज को HIV इन्फेक्टेड ब्लड चढ़ा दिया जाए या फिर HIV infected blood products का यूज़ किया जाए और HIV इन्फेक्टेड ऑर्गन अगर ट्रांसप्लांट हो जाता है तो भी HIV फैलता है। तीसरा वर्टिकल ट्रांसमिशन यानी कि इन्फेक्टेड मदर से ये चाइल्ड में फैलता है। चाइल्ड बर्थ के दौरान बच्चा इन्फेक्ट हो सकता है। इन्फेक्टेड मदर के ब्रेस्ट फीड कराने पर भी HIV इन्फेक्शन बच्चे में हो सकता है। अब ये सब वो कारण हैं जिनसे HIV ट्रांसमिट होता है, जिससे HIV फैलता है। अब समझते हैं HIV से बचाव या फिर प्रिवेंशन कैसे होता है।
सबसे ज़रूरी है engage, always engage in safe sex. उसके अलावा हमेशा कॉन्डोम्स का इस्तेमाल करें। देन सील्ड स्टेराइल सिरिंजेस और नीडल्स का इस्तेमाल करें। इस्तेमाल करने पर इन सिरिंजेस और नीडल्स को डिस्ट्रॉय कर दें। उसके अलावा स्क्रीन ब्लड बिफोर ट्रांसफ्यूजन, मरीज को ब्लड चढ़ाने से पहले टेस्ट करें कि ब्लड में एचआईवी का इन्फेक्शन तो नहीं है। देन स्टेराइल ब्लड प्रोडक्ट्स का इस्तेमाल करें और जिस ऑर्गन को ट्रांसप्लांट करना है उसे ट्रांसप्लांटेशन करने से पहले ज़रूर स्क्रीन करें, ज़रूर चेक करें कि उसमें एचआईवी का संक्रमण तो नहीं है। उसके अलावा एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी एआरटी यानी कि एंटीवायरल थेरेपी के इस्तेमाल से एचआईवी की जो मल्टीप्लिकेशन है वो रुक जाती है। ये थेरेपी एचआईवी को मार देती है, जिससे ब्लड में एचआईवी का जो इन्फेक्शन है यानी कि एचआईवी का जो लोड ब्लड में है वो कम हो जाता है। और एचआईवी का ब्लड में लोड कम होने से एचआईवी पेशेंट की क्वालिटी ऑफ लाइफ इम्प्रूव होती है और एचआईवी का जो ट्रांसमिशन है वो पार्टनर में नहीं होता। तो ये हैं कुछ बहुत ही ज़रूरी प्रिवेंटिव मेजर्स जिससे एचआईवी या एड्स काफ़ी हद तक फैलने से रुक जाता है। अब एक और ज़रूरी बात समझते हैं, एचआईवी कैसे कैसे नहीं फैलता। पब्लिक टॉयलेट्स यूज़ करने से एचआईवी या फिर एड्स नहीं फैलता है। उसके अलावा हाथ मिलाने से या फिर गले लगने से, खाना शेयर करने से, खांसने से, छींकने से और मच्छर के काटने से भी एचआईवी या फिर एड्स नहीं फैलता है। तो अब पढ़ते हैं एड्स की पैथोजेनेसिस, यानी कि एचआईवी इन्फेक्शन मरीज मरीज के या फिर मनुष्य के शरीर में कैसे मल्टीप्लाई होता है। और तो इसके लिए समझते हैं एचआईवी की लाइफ साइकिल। अब आप इस चार्ट को देखो, ये एचआईवी की लाइफ साइकिल दिखा रहा है। ये है एचआईवी, ये है वायरस। एचआईवी एक सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए वायरस है और जैसा कि यहाँ आप देख सकते हो ये वायरस के आरएनए स्ट्रैंड्स हैं और ये है helper T cell. Helper T cell एक तरह का वाइट ब्लड सेल होता है। नाउ टी सेल की सरफेस पे ये है C D four protein. H I V C D four protein से बाइंड करता है। एचआईवी का जो एनवलप है वो टी सेल की मेम्ब्रेन से फ्यूज़ हो जाता है। उसके बाद एचआईवी का आरएनए टी सेल के अंदर रिलीज़ हो जाता है और एचआईवी का एंजाइम रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज भी टी सेल के अंदर साइटोप्लाज्म में रिलीज़ हो जाता है।
ये viral reverse transcriptase enzyme viral RNA को वायरल डबल स्ट्रैंडेड डीएनए में कन्वर्ट कर देता है। इस वायरल डीएनए को कहते हैं प्रो वायरल डीएनए, जो कि यहाँ पर रेड कलर से दिखाया हुआ है। अब ये pro viral DNA T cell का जो डीएनए है उसके अंदर इंसर्ट हो जाता है, उसके अंदर घुस जाता है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हो, टी सेल का जो डीएनए है वो ब्लू कलर का है और प्रो वायरल डीएनए जो है वो रेड कलर का है। तो ये pro viral DNA T cell के डीएनए में इंसर्ट हो गया है। अब ये डीएनए जब ट्रांसक्राइब होता है तो वायरल आरएनए प्रोड्यूस होते हैं। दो तरह के वायरल आरएनए प्रोड्यूस होते हैं, एक है एचआईवी मैसेंजर आरएनए और दूसरा है एचआईवी जीनोमिक आरएनए। नाउ ये वायरल मैसेंजर आरएनए से सिंथेसाइज होते हैं वायरल प्रोटीन्स, जो कि वायरस का एनवलप बनाने में, वायरस के एंजाइम्स और वायरस के प्रोटीन्स बनाने में यूज़ होते हैं। इसके अलावा जो ये जीनोमिक जीनोमिक आरएनए है, ये वायरस का जेनेटिक मटेरियल बनाता है। तो जैसा कि अब यहाँ पे यहाँ देख सकते हो, मनुष्य के वाइट ब्लड सेल्स में ये जो वायरस है ये मल्टीप्लाई हो रही है। इन जीनोमिक आरएनए और प्रोटीन का इस्तेमाल करके एक एचआईवी वायरस से सैकड़ों और हज़ारों की संख्या में वायरस जो है वो मल्टीप्लाई हो जाती है। तो इस तरह वायरस का जो इन्फेक्शन है वो धीरे-धीरे बढ़ता जाता है। ये viruses W white blood cell से बाहर आती हैं और ये जो वाइट ब्लड सेल है ये डिस्ट्रॉय हो जाता है और इस तरह C D four white blood cells का जो काउंट है वो 200 से भी नीचे पहुंच जाता है और उस कंडीशन में जो बीमारी होती है उसको हम बोलते हैं एड्स। तो इस तरह एड्स डेवलप हो जाता है। और यहाँ पे आपको एक बात जाननी ज़रूरी है कि एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी के यूज़ से एचआईवी की जो मल्टीप्लिकेशन है, एचआईवी की जो ये ग्रोथ है वो रुक जाती है और एचआईवी से एड्स डेवलप होने की जो क्रिया है वो भी रुक जाती है। और इस वजह से वायरस का इन्फेक्शन होने के बाद इम्यूनिटी कम होती है, पर वो इम्यूनिटी इतनी कम नहीं होती कि मनुष्य को एड्स डेवलप हो जाए। तो एंटी रेट्रोवायरल थेरेपी के यूज़ से एड्स होने का जो खतरा है वो कम हो जाता है। तो ये है कुछ इम्पॉर्टेंट जानकारी with regards to HIV and AIDS. अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। Thanks for watching this video.